दोस्तो आज का वीडियो में हम लोग बात करेंगे Poco M3 के बारे देखें दोस्तो ये बंद हो गया और नहीं हो रहा है मतलब भाई ने रीबूट किया अब ये एक कस्टमर आया था और इसको रीबूट किया और रीबूट करने के बाद ये मोबाईल आन नहीं हो रहा है मैं इसको पावर बटन भी दबा के रखा हूँ ये आन नहीं हो रहा है देखें दोस्तो अगर आपका ऐसा वाला प्रब्लेम हुआ है Poco M3 में इसको कैसे ठीक कर सकते हो एक साधा तरीका बताऊंगा वो तरीका लगा लिजेगा आपका मोबाईल 100% अन हो जाएगा मैं दो तरीका बताऊंगा एक तरीका है मोबाईल बिना खोले दूसरा तरीका है मोबाईल खोलके वो तरीका प्रोपर दिखाऊंगा एक दम वीडियो को स्कीम मग करना आपका मुबाइल 100% on हो जाएगा ठीक है दोस्तो तो चले दोस्तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं अगर आपे वीडियो पहली बार देखे रहे हैं तो वीडियो को एक लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब करकर रहे हैं कि ऐसे ही मुबाइल के बारे में अच्छा चैब वीडियो आपको इस चैनल में मिलता रहेगा तो मैं तो फिलाल मेरा मोबाइल ऑन हो गया लेकिन मैं जो तरीका बता रहा हूं उसको फोलओ करना बहुत लोगों का ओन हो जाता है और बहुत लोगों का ओन नहीं होता है देखिए अभी इसमें स्कुरू लगा हुआ है मैं इस क्रू को खूल लेता हूँ और खोलने के बाद आपको बताता हूं कि आपको क्या करना है ठीक है दोस्तों देखिए मैं इसको थोड़ा खोल लेता हूं और खोल के बताता हूं आपको क्या करना है लेकिन अगर आपको थोड़ा बहुत नॉलेज है तो यह चीज करना नहीं तो फिर आप मोबाइल को फोड पहले देखके खोलना तो फिंगर्प्रिंट फ्लैक्ट जोए कर जाएगा तो अराम से खोलना खोल के इसको धीरे से निकालना बाद में स्कूरू खोलना स्कूरू कहने के बाद आपको क्या करना है वह मैं बता रहा हूं वह चीज करना आपका मोबाईल हनंडेट पर्चन बन जाएगा ओन हो जाएगा लेकिन फिर से बंद मत करना फिर से बंद करोगे तो फिर से आपका मोबाईल जो है बंद होने का चांसे से देखे यह फिंगर्प्रिंट कनेक्शन पहले खोल देना क्योंकि यह कटने का बहुत ज़दा chances लेता है आपको क्या करना है सोच लिजे आपका मोबाइल आउन नहीं हो रहा है तो आपको पावार बटम खोलना है पावर कनेक्शन मतलब इसका बैटरी का कनेक्शन खोलना है उसके बाद एक ट्वीजर लेना है अगर आप टेक्निशन हो तब भी देख लो यह जो इत्त्ता प्लॉस मैनैस यह से करके आपको तूइजर में दोनो तरब लगाना है मतलब आपका मोबाइल में जो भी कر Önट है वो टोटाल ही डिश्चार्ज करते नहीं जैसकी इसका प्लॉस मैनैस को इसको ऐसे करते चर्टर देना है देने से आपका बैटरी चार्ज टोटा जरूरत नहीं है जैसे था वो इसको ऐसे ही fix करना fix करके लगा देना कि लगाने के बाद on करना 100% आपका mobile और हो जाएगा आपको दूसरा कुछ भी करने का जरूरत नहीं है लेकिन एक चीज आप ध्यान रखना कि आपका mobile को दुबारा स्विच अप नहीं करना इसका पर्मानेट सलूशन के लिए आपको किसी भी अच्छा रिप्यारिंग शॉप लेकर जाना पड़ेगा देखिए मैं इसको ऐसे कर देता हूं और कि हो गया हमारा स्कुरू लग गया थिक है कि सभी स्कुरू हमने लगा दिया तो आप अगर आप एक टेक्निशन हो तो भी एक ट्राइ कर सकते हो और अगर अगर आप नया एक यूजर हो तो अगर आपको थोड़ा बहुत नॉलेज है तभी यह चीज़ कोशिस करना नहीं तो आप सब कुछ फिंगर्प्रिंट फ्लैक्स सब कुछ खराब कर दो देखिए म इस वीडियो को ज़्यादा से जदा है और अगर आपको फूरा देखने के लिए दन्यवाद जहीं दोस्तों